हेलो एवरीवन, मैं Arvind genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। आप सभी को पता है राजस्थान विश्वविद्यालय UG Admission 2021-22 की पहली कट ऑफ लिस्ट आउट हो चुकी है। सभी संगठक कॉलेज की, महाराजा महारानी कॉमर्स और राजस्थान कॉलेज की लगभग सभी कोर्सेज की जो कट ऑफ है वो आउट हो चुकी है। अब जो आपके Doubt आ रहे हैं वो ये है Documents को लेकर, सर Documents Verification होंगे नहीं होंगे, फीस कब तक जमा करानी है, इसको लेकर इस वीडियो में आपके Doubt क्लियर करने वाला हूं। तो पैसेंस बना के वीडियो एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सभी को पता है कि कल कट ऑफ लिस्ट आ गई है और कट ऑफ लिस्ट आने के बाद आपने पीडीएफ देखी होगी। तो अगर आपने अच्छे से पीडीएफ को देखा है और उसमें आप सभी को पता है कि उसमें सबके नाम आए हैं, सभी लगभग सभी कॉलेज की जो पीडीएफ है उसके अंदर जो भी बच्चा सेलेक्ट हुआ है पहली लिस्ट में जिसका नाम आया है, तो नाम के अलावा आपकी जो कैटेगरी है कि आप कौन सी कैटेगरी के हैं और कैटेगरी वाइज जो है नाम उसमें आए हैं। इसके अलावा आपने कौन सा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भरा है। इसके अलावा एक रिमार्क वाला ऑप्शन है, एक रिमार्क वाला ऑप्शन है और रिमार्क वाले ऑप्शन में बताया गया है जो भी जब आपने फॉर्म लगाया था, जब आपने फॉर्म लगाया था, अगर आपने सारे के सारे Documents जो मांगे गए थे, जो रिक्वायर्ड थे, अगर वो आपने अपलोड किए थे तो आपका वो ब्लैंक है, वो जो रिमार्क वाला ऑप्शन है वो ब्लैंक है, यानी आपने सारे Documents जमा करा रखे हैं। साथ ही यहां पर बताना चाहूंगा जिसके रिमार्क के आगे जो भी Documents इनकम्प्लीट है वो दे रखा है कि भाई आपने यहां पर जो है जाति प्रमाण पत्र जमा नहीं करवाया या अपलोड नहीं करा, आपने टेंथ की मार्कशीट अपलोड नहीं करी, आपने ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड नहीं करी, तो इस बार जो है पूरा कॉलम दे रखा है रिमार्क वाला। तो अब जो ये अपडेट आ रही है और आप पीडीएफ में देखेंगे ऊपर ही ऊपर लिखा हुआ है कि भाई जिन बच्चों को इनकम्प्लीट Documents हैं और इसके अलावा जो Documents रिमार्क में आए हैं वो आपको मेल आईडी पर अपलोड करने हैं। तो आज 4 सितंबर है और आज 4 सितंबर को ही आपको जो है मेल आईडी पर जो आपको लिस्ट में दे रखी है, जो मेल आईडी आपको दे रखी है, जैसे महाराजा कॉलेज की अगर आप लिस्ट देखेंगे तो महाराजा कॉलेज की मेल आईडी दे रखी है, महारानी कॉलेज की देखेंगे तो उसमें भी आपको मेल आईडी दे रखी है। तो वो जो मेल आईडी उस पर आपको मेल करना है, उसमें जो भी आपका इनकम्प्लीट Documents है जो आपने पहले अपलोड नहीं करा उसको मेल करना है, ठीक है। यही सेम लास्ट सेशन में भी हुआ था। लास्ट सेशन में भी जो बच्चों के Documents इनकम्प्लीट हो गए थे वो ऑनलाइन वापस से काफी बच्चों ने व्हाट्सएप किए थे और मेल किए थे, सेम वैसा ही करना है। तो जो भी बच्चा जब फॉर्म भरा था आपने, आपके Documents इनकम्प्लीट रह गए और आपकी अलग से लिस्ट भी निकाली है। इस बार क्या हुआ है, अलग से आपकी लिस्ट भी आई है, इनकम्प्लीट Documents वालों की जो लिस्ट है वो अलग से जारी हुई है, तो उसमें बता रखा है कि भाई आपको कौन कौन से Documents जमा कराने, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेल आईडी आपको दे दी, उस पर मेल कर दें। इसके अलावा जो Documents Verification है कि भाई अभी आपका सिलेक्शन हो चुका है, आपकी फीस जमा हो गई है, अब आपके जो ऑफलाइन Documents Verification होते हैं जो कॉलेज के अंदर होते हैं वो अभी फिलहाल नहीं है, उसकी कोई भी डेट नहीं आई है, कोई भी नोटिस नहीं आई है। हेलो बच्चों, अगर आपको English बोलने में हिचकिचाहट होती है, अपने English इंटरव्यू की तैयारी करनी है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज़, Doubtnut App लाया है आप सबके लिए English Speaking Course, जहां English के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से English बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब आप में से हर बच्चा अब अंग्रेजी बोल सकता है। साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सबको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। अभी जाइए और Doubtnut App पर यह कोर्स खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और इतना टॉप क्वालिटी का कोर्स सिर्फ डाउटनट पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये वही Documents आपको अपलोड करने हो रहे हैं जो आपने फॉर्म में नहीं लगाए, सिर्फ वही करने। तो आज आप कर सकते हैं, 4 तारीख है। इसके अलावा फीस कब तक जमा होगी, तो भाई जिन विद्यार्थियों का नंबर पहली लिस्ट में आ गया है उनको 6, 7, 8 तीनों दिन तक आपको फीस जमा करानी है, यानी 6 सितंबर से लेकर 8 सितंबर तक आप फीस जमा करा सकते हैं। काफ़ी बच्चे कमेंट करेंगे सर फीस कितनी जमा करानी है, तो आपकी जो पीडीएफ है उस पीडीएफ के अंदर जो आपका नाम आया है उस नाम के आगे ही आपकी फीस लिखी हुई है कि आपको कितना अमाउंट, कितनी फीस जमा करानी है। तो उसी हिसाब से आप फीस जमा कराएं कि भाई आपको 4000 करानी है, 5000 करानी है। तो लिस्ट के अंदर सब कुछ डिटेल दे रखी है। अगर आपके इनकम्प्लीट डॉक्यूमेंट है तो वो आपको कंप्लीट करने हैं, अगर आपको फीस दे रखी है इतनी फीस है तो वो फीस आपको जमा करानी है। तो अगर इनकम्प्लीट डॉक्यूमेंट है तो वो आज तक आप मेल कर दें। आज 4 सितंबर है, आज ही आपको मेल करना है। इसके अलावा आपको फीस जमा करानी है 6 सितंबर, 7 सितंबर और 8 सितंबर। फीस कैसे जमा होगी ये भी बता देता हूँ, ऑनलाइन ही जमा होगी। लास्ट सेशन में भी ऑनलाइन हुई थी, इस बार भी ऑनलाइन होगी। एक वेब पोर्टल आ जाएगा ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट पर, वहीं आपको फीस डिपॉजिट करनी है। साथ ही आपको बता देता हूं कि अब जो है सेकंड लिस्ट कब आएगी, क्योंकि जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है उनका सेकंड लिस्ट में हो जाएगा और सेकंड लिस्ट आपकी जो है 13 सितंबर को जारी होगी। आपकी सेकंड लिस्ट 13 सितंबर को जारी होगी। अब किन किन बच्चों का नंबर आ सकता है तो वो तो मैं एक्सपेक्टेड वीडियो बना दूंगा आपकी सभी कोर्सेज के लिए, सभी कॉलेज की अलग से। लेकिन इसमें बता देता हूं लगभग पहली लिस्ट में जो आपकी कट ऑफ रही है उसका 1 या 1.5% इतना ही डिफरेंस आएगा, ज़्यादा नहीं आएगा। 1 या 1.5% कम हो सकती है, इससे ज़्यादा कम नहीं होगी। और इस बार काफ़ी बेहतरीन परसेंटेज बनी सभी विद्यार्थियों की, कट ऑफ बहुत ज़्यादा गई है। तो एक और डाउट आपके आ रहा है कि काफ़ी बच्चों की जो कट ऑफ है उसके अंदर 105, 104, 102 ऐसे नंबर जो हैं आ रहे हैं, तो बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं सर इतनी कट ऑफ कैसे जा सकती है, 100 प्लस कैसे हो सकता है। तो भाई काफ़ी बच्चे ऐसे थे जिनकी परसेंटेज बहुत ज़्यादा बनी थी, 99, 98, 100 तक बनी थी, और उनके पास अगर एनसीसी, एनएसएस है तो उसे एक्स्ट्रा वेटेज दिया गया था और उस वेटेज को ऐड करके ही जो है परसेंटेज आपकी निकाली गई है। इसलिए विद्यार्थियों के 102, 103, 105 तक यहाँ पर कट ऑफ पहुंच गई है। तो उससे आपको परेशान नहीं होना है। वो एक्स्ट्रा जो एनएसएस, एनसीसी के जो नंबर थे या स्काउट के जो नंबर थे उसको दिए गए हैं। तो ये कुछ डाउट थे जो मैंने आपको क्लियर कर दिए हैं कट ऑफ के रिगार्डिंग। सेकंड कट ऑफ आपकी 13 सितंबर को आएगी। सेकंड लिस्ट में कितनी कट ऑफ जा सकती है इसको लेकर वीडियोस बना दूंगा। फिर भी कोई आपका डाउट रह गया तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई कर दूंगा। ऐसी और अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।